Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों, आज है 20 अप्रैल और आज की इस वीडियो में हम 20 अप्रैल से रिलेटेड करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। और देखिए, जो भी स्टूडेंट SSC एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस मूवमेंट की टेस्ट सीरीज़ को रिलीजियसली फॉलो करना। जैसे कि एग्ज़ाम बैक टू बैक आने ही वाले हैं, टेक्स्ट बुक जिनकी टेस्ट सीरीज़ एक करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट ने अभी तक अटेम्प्ट कर लिया है, इनके पास में आप लोगों को SSC सीजीएल के लिए 282 मॉक टेस्ट, SSC सीपीओ के लिए 125 मॉक टेस्ट, इसके अलावा SSC स्टेनोग्राफर के लिए 61 मॉक टेस्ट और इसके अलावा आईबीएसयू जो कि आईबी का एग्ज़ाम है इसके लिए आप लोगों को 76 मॉक मिल सकेंगे। और इसके अलावा आरआरबी, एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए भी कुछ 330 मॉक आप लोगों को मिल सकेंगे। और अभी टेक्स्ट बुक का एनिवर्सरी ऑफर भी चल रहा है, जहां 299 में आप लोगों को टेक्स्ट बुक पास मिलेगा, जिसमें 200 प्लस एग्ज़ाम्स के लिए 12,000 से अधिक मॉक मिल सकेंगे। तो बस आपको स्टडी टेन कूपन लगाना है और इससे आप लोगों को एक्स्ट्रा तीस रुपये डिस्काउंट मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस देश ने भारत में अपना पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया है? तो हाल ही में जो इटली है इसके द्वारा भारत में इसका पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया गया है। तो सबसे पहले इसी के बारे में हम जान लेते हैं ये है क्या। इस परियोजना का नाम मेगा फूड पार्क है, ठीक है। और ये अपने देश भारत में शुरू की गई पहली इतालवी भारतीय खाद्य पार्क परियोजना है। मतलब कि इटली और भारत के सहयोग से इसका विकास किया जाना है भारत में। इसका मेन पर्पस है कि कृषि और उद्योग के बीच जो इंटरेक्शन है इसे डेवलप किया जा सके, ताकि किसानों की आय इसे भी बढ़ावा दिया जा सके। आप लोगों ने अक्सर फूड पार्क सुना होगा या खाद्य प्रसंस्करण उद्योग ये सुना होगा, यानी कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। काफ़ी लोग कमेंट करके पूछते हैं कि ये होता क्या है। तो सबसे पहले यदि हम इसे तोड़कर समझना चाहें, खाद्य और प्रसंस्करण यानी कि फूड प्रोसेसिंग, ये क्या होता है? खाद्य सिंपल सा मतलब है खाने लायक वस्तुएं, प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग ये क्या होती है? तो इसका सिंपल सा मतलब है कि खाने योग्य कच्चे पदार्थ को प्रोसेस करके उसे और अधिक उपयोगी बनाना। वो कैसे? तो खाने योग्य कच्चे पदार्थ, कच्चे पदार्थ कहने का मतलब है कि मान लीजिए जो आप लोग रोटी खाते हैं, रोटी ये डायरेक्ट खेत से तो नहीं आती, ये किसी रॉ मटेरियल से बनी होती है, यानी कि इसमें किसी कच्चे पदार्थ का इस्तेमाल होता है। जैसे कि गेहूं, ये किसानों के द्वारा खेतों में उगाया जाता है, प्रोसेस करके इसे खाने योग्य बनाया जाता है, मतलब कि आटा में कन्वर्ट होगा, then उसके बाद आप इसकी रोटी बनाते हैं। तो खाने योग्य कच्चे पदार्थों को प्रोसेस करके इसे और अधिक उपयोगी बनाना। तो यदि आपसे इसकी परिभाषा पूछी जाए कि खाद्य प्रसंस्करण उद्योग ये है क्या, तो सिंपल सी इसकी परिभाषा है, ये एक औद्योगिक प्रक्रिया है। कौन सी प्रक्रिया है? ये एक औद्योगिक प्रक्रिया है जिससे कि कृषि से मिलने वाला जो कच्चा माल है, यानी कि कृषि से मिलने वाला जो रॉ मटेरियल है, इस रॉ मटेरियल को रासायनिक, भौतिक और जैविक, इन तीन क्रियाओं के माध्यम से इसे और उपयोगी बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? ताकि ये जो वस्तु है ये इसका मूल्यवर्धन कर सके, यानी कि इसका दाम बढ़ा सके। क्योंकि ऑब्वियसली है, खेतों में जो गेहूं होगा किसान उसे एज it is उसी दाम पर आपको तो रोटी मिल नहीं जाएगी। जब ये आटा बनेगा, आटा बनने में अलग चार्ज लगेगा, तो स्वाभाविक है कि इसका मूल्यवर्धन भी होगा। दूसरा ये है कि ये इसका जीवन काल बढ़ाते हैं। जीवन काल बढ़ाते हैं कहने का मतलब है कि वो वस्तु जल्दी खराब ना हो जाए। और तीसरा ये है कि इसे तुरंत खाने योग्य बनाते हैं। और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में कुल तीन प्रकार की क्रियाएं होती हैं। कौन-कौन सी हैं? एक तो है प्राथमिक, प्राथमिक मतलब कि प्राइमरी, फिर है सेकेंडरी यानी कि द्वितीयक, द्वितीयक, प्राथमिक, द्वितीयक और तीसरी होती है तृतीयक। प्राथमिक में क्या होता है कि इसमें भौतिक क्रियाएं होती हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जो आप चिप्स खाते हैं, चिप्स में किसका इस्तेमाल होता है? आलू का। तो भौतिक क्रिया में क्या होता है कि उस आलू की छटनी की जाती है कि किसी भी तरह के आलू का, मतलब कि कोई भी सड़ा आलू इसमें इस्तेमाल ना हो जाए। तो ये तो हो गई इसकी भौतिक प्रक्रिया। द्वितीयक में क्या होता है? भौतिक प्लस रासायनिक। अब चिप्स है तो इसमें नमक का इस्तेमाल तो किया जाएगा ना, तो भौतिक प्लस रासायनिक, ये हो गई इसकी द्वितीय क्रिया। तीसरी होती है भौतिक प्लस रासायनिक प्लस जैविक। इन क्रियाओं के द्वारा कृषि से प्राप्त जो कच्चा उत्पाद होता है यानी कि रॉ मटेरियल होता है, इसे तुरंत खाने योग्य बनाया जाता है, यानी कि रेडी टू ईट बनाया जाता है। अब सवाल ये बनता है कि इस फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की उपयोगिता यानी कि महत्व क्या है। तो देखिए, इससे क्या होता है कि किसान की आय ये बढ़ती है, पोषण स्तर में सुधार होता है क्योंकि काफ़ी प्रोसेस से गुजरता है ताकि इसे रेडी टू ईट बनाया जाए, सुरक्षित होता है। इसके अलावा खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करता है, ये भी बात ठीक है। और ये निर्यात को भी बढ़ावा देता है, निर्यात आय को बढ़ावा देने में ये हेल्प करता है। और क्या है कि ये नई आर्थिक क्रियाओं को बढ़ावा देता है। यदि हम भारत की स्थिति की बात करें तो भारत में बड़ी मात्रा में विदेशों से खाद्य प्रसंस्कृत उत्पाद ये मंगाए जाते हैं। मान लीजिए भारत में आलू बहुत अधिक मात्रा में होता है, लेकिन आलू का जो प्रोडक्ट है ये हम अभी भी विदेशों से मंगवाते हैं। कच्चा माल तो हम अपने देश में उगा रहे हैं, इसे हम निर्यात कर देते हैं दूसरे देशों में। और जो दूसरे देश है इसी आलू से ये प्रोडक्ट बना करके, मान लीजिए चिप्स ही बना करके, इससे भी महंगे रेट में वापस हमें ही सप्लाई करते हैं। तो भारत में बहुत बड़ी मात्रा में विदेशों से इन खाद्य प्रसंस्कृत उत्पादों का आयात किया जाता है और वर्तमान में यदि देखा जाए तो देश में लगभग 370 अरब डॉलर मूल्य का जो खाद्य पदार्थ है इसकी खपत होती है। और एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें ये माना जा रहा है कि आने वाले 2025 तक ये जो आंकड़ा है ये एक ट्रिलियन डॉलर के स्तर पर पहुंच जाएगा। तो हम यहाँ बात कर रहे हैं मेगा फूड पार्क की, जो कि भारत में लगाया गया है इटली के द्वारा। ये इसका पहला है। भारत में यदि हम बात करें मेगा फूड पार्क योजना के बारे में, तो ये एक खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित की जाने वाली योजना है, जिसके मंत्री प्रेजेंट टाइम में है नरेंद्र सिंह तोमर। ये सारी चीज़ें वैसे आप लोगों को पीडीएफ में मिल जाएंगी, डिटेल में सभी चीज़ें मैंने आप लोगों को डिटेल में बता दी हैं। और अभी तक छः चरणों में बयालीस मेगा फूड पार्क ये स्वीकृत किए गए हैं और प्रत्येक मेगा फूड पार्क का जो टारगेट है ये कम से कम पच्चीस हज़ार किसानों को जोड़ना है। यदि हम बात करें इटली की, जो कि एक यूरोपीय कंट्री है, इसकी कैपिटल है रोम। और रोम ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये टाइबर नदी के किनारे बसा हुआ है। इसी रोम में हेडक्वार्टर स्थित है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का। और यहाँ की करेंसी क्या है? यूरो है। हाल ही में इटली के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं, इनका नाम है मारियो द्रागी। अगला क्वेश्चन है, M K four four eight two क्या है जो कि हाल ही में चर्चे में रहा है? तो ये एक एंटीवायरल दवा है। ये क्यों चर्चे में आया है? तो हाल ही में एक सर्वे किया गया जिसके अनुसार ये जो एंटीवायरल दवा है ये कोविड नाइन्टीन का जो दूसरा संक्रमण चला है इसके लिए काफ़ी उपयोगी साबित हो सकती है, क्योंकि ये इसके वायरस के स्तर में कमी लाएगी। US National Institute of Health यानी कि एन आई एच, इसके जो साइंटिस्ट हैं इन्होंने नेचर कम्युनिकेशन नामक एक मैगजीन है इसमें इसे प्रकाशित भी किया है कि ये जो एंटीवायरल दवा है M K four four eight two ये मानव परीक्षण के लिए उपयोगी है, इसका इस्तेमाल अब किया जा सकता है, जिसके कारण ये चर्चे में आया है, जो कि कोरोना वायरस का जो जोखिम है उसके लेवल को कम करता है। अगला क्वेश्चन है, पंजाब नेशनल बैंक घोटाले में जो कारोबारी थे नीरव मोदी, इसके भारत प्रत्यार्पण को हाल ही में किस देश के गृह मंत्रालय ने मंजूरी दी है? तो इसे भी हाल ही में ब्रिटेन के गृह मंत्रालय ने मंजूरी दे दी है। नीरव मोदी वाला केस आप लोगों ने सुना ही होगा, इन्हें भगौड़ा घोषित किया गया है। तो अभी तक तो ये ब्रिटेन के जेल में कैद थे, लेकिन अब इन्हें प्रत्यार्पित यानी कि ब्रिटेन का जो गृह मंत्रालय है इसने भारत को सौंपने का फैसला कर लिया है और इन पर अभी चौदह हज़ार करोड़ रुपए के धोखाधड़ी का आरोप भी है। अब यहाँ से एक एक्ट यहाँ पर मैंने लिखा है आप लोगों के लिए जो कि काफ़ी चर्चे में रहा है। जुलाई 2020 में ये काफ़ी चर्चे में आया है। ये जो भगौड़ा आर्थिक अपराधी अधिनियम है जो कि लाया गया था 2018 में, तो ऐसा तो नहीं है कि किसी भी व्यक्ति को भारत में भगौड़ा घोषित कर दिया जाए।
तो इस अधिनियम के तहत ऐसा व्यक्ति जो कि 100 करोड़ या इससे ज़्यादा की संपत्ति लेकर के भारत से फरार हो गया है, इसे इस अधिनियम के तहत भगौड़ा घोषित किया गया है। तो ये चर्चे में इसलिए आया क्योंकि हाल ही में जो ईडी है, ये जुलाई 2020 की मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ईडी के द्वारा नीरव मोदी की लगभग 330 करोड़ रुपए की संपत्ति इसी अधिनियम के तहत जब्त कर ली गई थी। आप पढ़ सकते हैं इस अधिनियम के बारे में जो कि 2018 में आया था। अब यदि हम बात करें ब्रिटेन की, तो इसकी कैपिटल है लंदन, करेंसी पाउंड स्टर्लिंग और यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इनका नाम है बोरिस जॉनसन। जो ब्रिटेन है ये क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला विश्व का पहला देश है, जबकि क्लाइमेट चेंजेस कानून बनाने वाला विश्व का पहला देश ये न्यूजीलैंड बना है। यूरोपीय यूनियन से अलग होने वाला पहला देश ये भी ब्रिटेन ही है। यूरोपीय यूनियन में पहले 28 कंट्रीज हुआ करती थी, लेकिन ब्रिटेन के एग्जिट होने के बाद, जिसे आप ब्रेग्जिट कहते हैं, तो अब यूरोपीय यूनियन में कुल 27 कंट्रीज रह गई हैं। यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड का एक शहर है जिसका नाम है ग्लासगो। तो स्कॉटलैंड के ही ग्लासगो में कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कि कोप 26 का आयोजन किया जाना है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस शहर में स्थित हाफकिन बायो फार्मास्यूटिकल कंपनी को भारत बायोटेक की कोवैक्सीन बनाने की मंजूरी दी है? तो ये मंजूरी अभी हाल ही में दी गई है मुंबई में स्थित जो हाफकिन बायो फार्मास्यूटिकल कंपनी है। आप लोगों ने बेसिकली दो कंपनी के नाम सुने होंगे, मतलब कि दो वैक्सीनों के नाम सुने होंगे। एक तो है कोवैक्सीन जो कि पूरी तरह से भारतीय है, ये कौन बना रही है? भारत बायोटेक। दूसरी वैक्सीन का नाम है कोविशील्ड, ये अमेरिका की एक कंपनी है, इसकी सहायता से भारत में कौन बना रही है? Serum institute. तो यहाँ हम बात कर रहे हैं कोवैक्सीन की। कोवैक्सीन का जो भी निर्माण है ये किया जा रहा था हैदराबाद में, किस कंपनी के द्वारा किया जा रहा है? भारत बायोटेक के द्वारा। लेकिन अभी वर्तमान में जो स्थिति बनी हुई है, कोरोना का जिस हिसाब से संक्रमण सभी राज्यों में फैल रहा है, तो वैक्सीन की कमी हो रही है। इसलिए भारत ने अभी हाल ही में स्पुतनिक 5 जो कि रसिया की वैक्सीन है, इसे भी भारत में मंजूरी दे दी है। तो कोवैक्सीन इसका निर्माण तो अभी हैदराबाद में हो रहा था, लेकिन अभी हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा मुंबई में स्थित हाफकिन बायो फार्मास्यूटिकल को भी मंजूरी दे दी है ताकि ये इसका उत्पादन कर सके। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने ऑक्सीजन सिलेंडर के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये प्रतिबंध अभी हाल ही में गोवा के द्वारा लगाया गया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी ये पूरे देश में देखने को मिल रही है, क्योंकि मोस्टली हॉस्पिटल में ऐसी न्यूज़ आ रही है कि सिलेंडर खत्म हो गया, ऑक्सीजन सिलेंडर की आपूर्ति नहीं हो पा रही, जिसके कारण जो मरीज़ हैं ये दम तोड़ रहे हैं। तो गोवा गवर्नमेंट का क्या कहना है कि बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिस हिसाब से मामले बढ़ रहे हैं, इस पर हम निर्यात पर प्रतिबंध लगा रहे हैं ताकि पहले हम अपने राज्य के नागरिकों की सुरक्षा कर सकें। इसके कारण गोवा ने ऑक्सीजन सिलेंडर के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया है। गोवा की यदि हम बात करें, जो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है, इसकी राजधानी पणजी।
जो कि मांडवी नदी के किनारे बसी हुई है। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भगत सिंह कोश्यारी ये तो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं, ये तो है महाराष्ट्र के राज्यपाल, लेकिन इन्हें गोवा का भी एडिशनल चार्ज दिया गया है। गोवा मुक्ति दिवस ये 19 दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को ही गोवा पुर्तगालियों से मुक्त हुआ था। सलीम अली बर्ड सेंचुरी गोवा में है, जबकि सलीम अली नेशनल पार्क ये स्थित है जम्मू कश्मीर में। भारत का पहला बालू टिब्बा पार्क यानी कि सैंड ड्यून पार्क ये गोवा में बनाया जाएगा और अभी हाल ही में हर घर हर घर जल योजना के कार्यान्वयन में गोवा ये रहा है टॉप पर। अगला क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये चैंपियनशिप जो कि चल रही है अल्माटी कजाकिस्तान में। तो यदि हम बात करें कजाकिस्तान की, जो कि आप मैप में देख रहे हैं, इसकी कैपिटल क्या है? तो ये है नूर सुल्तान। करेंसी क्या है? तो ये है तेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये है अरल सागर। अरल सागर कई बार पूछा जाता है कि ये किन दो देशों के बीच स्थित है? तो ये स्थित है उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच। तो इन्हीं दो देशों से रिलेटेड एक करंट का क्वेश्चन है, पाँच दिन पहले ही आया था। हाल ही में कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान ने व्यापार और आर्थिक सहयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय केंद्र का निर्माण शुरू किया है इन दोनों ही देशों की बॉर्डर पर, जिसका नाम है सेंट्रल एशिया ट्रेड सेंटर। इसे भी हाल ही में मंजूरी दे दी गई है। कजाकिस्तान की सीमा ये कैस्पियन सी से लगती है, जबकि उज्बेकिस्तान की नहीं लगती, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। अगला क्वेश्चन है, किस विदेशी बैंक ने भारत में अपना कंज्यूमर बैंकिंग बिजनेस बंद करने का फैसला किया है? तो ये फैसला भी हाल ही में सिटी बैंक के द्वारा किया गया है। सिटी बैंक ये 1992 में भारत आई थी। ये न्यूयॉर्क की, मतलब कि न्यूयॉर्क का एक बैंक है। इसने अभी हाल ही में भारत और चाइना समेत कुल तेरह देशों में अपने कंज्यूमर बैंकिंग कारोबार को बंद करने का फैसला किया है। और इसने एग्जैक्ट रीज़न तो नहीं दिया, बस ये बताया है कि ये जो अपनी सर्विस बंद कर रहा है ये इसकी ग्लोबल स्ट्रेटजी का ही हिस्सा है। तो सिटी बैंक की मतलब कि अपने भारत में कुल 35 ब्रांच है और 4000 लोग इसमें काम करते हैं और अब इसने अपना यहाँ कारोबार बंद करने का फैसला कर लिया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व लीवर दिवस यानी कि वर्ल्ड लीवर डे ये कब मनाया गया? तो ये मनाया जाता है 19 अप्रैल को। यदि आपसे पूछा जाए कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो ये तो है त्वचा यानी कि स्किन। लेकिन हमारे शरीर के भीतर का जो सबसे बड़ा अंग है ये तो लीवर ही है। और इसी की सुरक्षा के लिए, मतलब कि इसकी सुरक्षा के प्रति लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए, क्योंकि देखा गया है कि अल्कोहल और ज़्यादा ड्रग के इस्तेमाल की वजह से लीवर की परेशानी होती है, तो इसी के प्रति लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए 19 अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड लीवर डे। इस बार जो वर्ल्ड लीवर डे मनाया गया इसकी थीम थी keep your liver healthy and disease free, यानी कि अपने लीवर को स्वस्थ और बीमारियों से दूर रखें।
अदर ऑप्शन की यदि हम बात करें तो 15 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश दिवस मनाया गया है, 17 अप्रैल को हीमोफीलिया डे मनाया गया है और 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज डे ये मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो देखिए, हुआ तो नहीं, ये होगा नवंबर 2021 में, यानी कि इसी साल इसका आयोजन किया जाएगा अमेरिका के ह्यूस्टन में। ह्यूस्टन की लोकेशन आप यहाँ देख सकते हैं, ये है ह्यूस्टन। अच्छा, ह्यूस्टन से आप लोगों को क्या याद आता है? 2019 में जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमेरिका की यात्रा पर गए थे, तब इन्हीं के स्वागत में इसी ह्यूस्टन के एनआरजी स्टेडियम में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था जिसका नाम है हाउडी मोदी। और इसी की तर्ज पर लास्ट ईयर मतलब कि 2020 में जब यहाँ के पूर्व प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ये भारत आए, तब इनके स्वागत में भारत में इसी की तर्ज पर आयोजित किया गया था नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम। और ये कहाँ आयोजित किया गया था? विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम अहमदाबाद में, जिसका नाम नरेंद्र मोदी स्टेडियम कर दिया गया है। और इस समय काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आ रहे हैं कि मैं फैक्ट इस समय बहुत ज़्यादा रिपीट कर रही हूँ। तो देखिए, रिवीजन का मतलब सिर्फ इतना है कि यदि नींद में भी आप लोगों से कोई चीज़ पूछी जाए तो वो आप लोगों को मुखाग्र याद हो, इसलिए बार बार चीज़ें बताई जाती हैं। अमेरिका से रिलेटेड सभी फैक्ट हम डिस्कस कर चुके हैं, तो आज हम कुछ एक्स्ट्रा डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि उत्तरी अमेरिका, जिसकी हम बात कर रहे हैं, नॉर्थ अमेरिका, इस महाद्वीप के दक्षिणतम हिस्से में कई द्वीप हैं जिन्हें क्या कहते हैं? वेस्टर्न आइलैंड या वेस्ट इंडीज़। ये कहाँ है? तो ये जो आप छोटे छोटे देश देख रहे हैं यही कहलाते हैं, मतलब कि ये द्वीप है जो कि वेस्टर्न आइलैंड और वेस्ट इंडीज़ कहलाते हैं। इस महाद्वीप को एशिया महाद्वीप से कौन अलग करती है? तो ये करती है बेरिंग स्ट्रेट। ये कहाँ है? तो ये जो आप अलास्का वाला एरिया देख रहे हैं, अलास्का और रशिया, इन दोनों के ही बीच में बेरिंग स्ट्रेट है जो कि इधर नॉर्थ अमेरिका और एशिया महाद्वीप को अलग करती है। फिर है उत्तरी अमेरिका का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? तो सबसे ऊंचा शिखर जो कि है माउंट मैकेंजी, जो कि अलास्का में स्थित है। कुछ यहाँ इसकी लोकेशन है। जबकि सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला यहाँ की क्या है? रॉकीज। तो दोनों में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। सबसे ऊंची चोटी है माउंट मैकेंजी, पर्वत श्रृंखला है रॉकी। फिर उत्तरी अमेरिका की प्रमुख नदियां हैं मैकेंजी, सेंट लॉरेंस नदी, Mississippi, Missouri, Rio Grande river, Colorado, Columbia, Yukon, ये सभी आप याद रख सकते हैं। नायग्रा वाटरफॉल कई बार पूछा जाता है, नायग्रा फॉल जो कि ईरी और ओंटारियो लेक के बीच स्थित है। कुल फाइव ग्रेट लेक हैं, कौन कौन सी हैं? Erie, Ontario, lake Michigan, Huron और सुपीरियर। तो ईरी और ओंटारियो इन दोनों के बीच में स्थित है नायग्रा फॉल्स। और अमेरिका में जो पाया जाने वाला घास का मैदान है इसे क्या कहा जाता है? प्रेरी।
अगला क्वेश्चन है, जस्ट डायल के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं रणवीर सिंह। जस्ट डायल जो कि एक कंपनी है जो आपको डिफरेंट सर्विसेज के लिए लोकल सर्च अवेलेबल करवाती है, जैसे कि आपके पास कौन सा हॉस्पिटल है, कोई भी रेस्टोरेंट जो कि आप सर्च करना चाहते हैं, इन सभी की फैसिलिटी ये एप्लीकेशन देता है जस्ट डायल। इसकी स्थापना 1996 में हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है और इसके संस्थापक और प्रेजेंट टाइम में सीईओ ये हैं वी एस एस मणि। यदि हम अदर ऑप्शन की बात करें तो आमिर खान ये भी हाल ही में वेदांतु जो कि एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। सलमान खान ये ब्रांड एम्बेसडर हैं भारत पे के, और चाइनीज़ फ़ोन है जो रियलमी, इसके भी ब्रांड एम्बेसडर सलमान खान हैं। अजय देवगन ये आरोग्य सेतु मोबाइल एप्लीकेशन इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था नीति आयोग। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, गुइलेर्मो लासो ये किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.